हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 4 लेकर के आया हूं। तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। वीडियो को आप ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। Question number 4, expand each of the following using suitable identities. देखिए यहाँ पर ये हमें कुछ छह क्वेश्चंस दिए गए हैं, इनको हमें expand करना है। मतलब एक फार्मूला लगाते हैं, क्लास 9 की चैप्टर 2 polynomials में आइडेंटिटी नंबर 5 है, उसका यहाँ पर यूज करके हम इसको सॉल्व करेंगे। मैं अभी बता देता हूँ आइडेंटिटी क्या होता है। देखो, x plus y plus z whole square is equal to x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z और प्लस टू जेड एक्स। ये वाला आइडेंटिटी है, इसको लगाएंगे और हम इसको expand करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं हमसे क्वेश्चन कौन कौन सा पूछा गया है। Question number first, x plus two y plus four z whole square. Question number second, two x minus y plus z whole square. Question number third, minus two plus three y plus two z whole square. Question number four, three a minus seven b minus c whole square. Question number five, minus two x plus five y minus three z whole square. Question number six, one upon four into a minus one upon two into b plus one whole square. तो ये छह क्वेश्चन हमसे पूछे गए हैं, ये आपकी बुक में है तो आपको राइट करने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज आप चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसको राइट कर सकते हैं। मैं इसको मिटा देता हूं, फिर एक एक करके क्वेश्चंस को सॉल्व करता हूं। तो अब हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Solution by using by using identity 5, x plus y plus z whole square is equal to x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx। Okay, तो ये हमारा आइडेंटिटी होता है। ये हमें दिया गया है, यहाँ पर कितना दिया गया है, X plus two y plus four z. अब देखो फार्मूले में भी x है, यहाँ भी x है, तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। देखो ये वाला जो x है ये x की वैल्यू है, टू आई वाई की वैल्यू है, फोर जेड जेड की वैल्यू है। तो इसको ऐसे सॉल्व करेंगे। देखो x whole square plus two y whole square plus four z whole square plus two into a, a means x, into y, two into y plus two into two y into four z plus two into four z into x. Okay, अब इनको सॉल्व कर लेंगे। X का whole square x square, two whole square four, y whole square y square plus four square sixteen, z square z square plus देखो टू टू जा फोर, x into y x y, two two जा फोर, फोर फोर जा sixteen, y into z y z, two four जा एट, z into x z x. तो यही हमारा आंसर हो जाएगा इसका। अब ये इससे ज्यादा सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो आप चाहे तो इसे राइट डाउन कर सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अब हम अपना सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसको भी हम आइडेंटिटी लगा के ही सॉल्व करेंगे। Solution by using identity five. Okay, identity number five लगाएं। देखो पहले आइडेंटिटी में मैंने x के टर्म में लिखा था, क्योंकि क्वेश्चन में भी x है तो मैं इसे a के टर्म में लिखता हूँ, ठीक है, a b c. So a plus b plus c whole square is equal to a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. Okay, तो मैंने इसे ए बी सी के फॉर्म में लिख दिया ताकि आप आसानी से समझ पाए। अब यहाँ पे वैल्यू को पुट करेंगे, two x minus y plus z whole square. यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपकी जानकारी के लिए रफ करके बता देता हूँ। जो यहाँ पर ए की वैल्यू होगी वो ये हो जाएगी टू एक्स, जो बी की वैल्यू होगी वो हो जाएगी माइनस वाई, जो सी की वैल्यू होगी वो हो जाएगा जेड, ठीक है। वैल्यूज को पुट करते हैं तो two x whole square plus under bracket minus y whole square. यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, अगर कोई वैल्यू आपको माइनस में दी गई है तो उसे ब्रैकेट के अंदर रखना, ठीक है। प्लस की वैल्यू में भले ब्रैकेट ना लगाएं लेकिन माइनस में जरूर लगाएं, गलतियां नहीं होंगी। Plus z whole square plus two into Two x into minus y. अब देखो माइनस वाई है तो यहाँ ब्रैकेट लगा देंगे, ठीक है, plus two into minus y into z plus two into z into two x. Okay, अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे। देखो two square four, x square x square, यहाँ पर देखो प्लस साइन आएगा, क्यों आएगा? अगर किसी भी नंबर या वेरिएबल के साथ माइनस साइन है और उसकी पावर इवन है तो पावर इवन होगी तो साइन प्लस आएगा, पावर ऑड होगी तो साइन माइनस आएगा। तो यहाँ पर देखो टू जो है वो पावर इवन है। आप ऐसे भी समझ सकते हैं जब भी स्क्वायर होगा तो माइनस साइन क्या हो जाएगा, प्लस। तो माइनस वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा, y square plus z square. ये देखो minus into plus into plus, minus की संख्या अगर ऑड है तो साइन माइनस आएगा, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, ठीक है, plus into minus minus, two two जा four, x into y x y, ठीक है। इधर आएँगे तो देखो एक माइनस है बाकी सब प्लस है तो साइन माइनस आ जाएगा, टू का टू ही आएगा क्योंकि बाकी सब वन वन है, y into z y z हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर देखो सारे साइन प्लस है तो साइन प्लस का आएगा, टू टू जा four, z into x z x, okay. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहे तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड को सॉल्व करेंगे, इसको भी आइडेंटिटी नंबर फाइव लगा के ही सॉल्व करेंगे। Solution by using identity five, okay. फार्मूले को हम ए बी सी के फॉर्म में लिखेंगे। यहाँ पर ए की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू एक्स और बी की वैल्यू हो जाएगी थ्री वाई, सी की वैल्यू हो जाएगी टू जेड। तो यहाँ पर जो हमारे पास आइडेंटिटी है वो हो जाएगा a plus b plus c whole square is equal to a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, okay. तो ये हमारे पास आइडेंटिटी हो जाएगी। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे minus two x plus three y plus two z whole square. तो ये हो जाएगा is equal to minus two x whole square plus three y whole square plus two z whole square plus two into minus two x into three y plus three y into two z. आप देखो ये इंटू साइन के बजाय यहाँ पे डॉट भी लगा सकते हो, डॉट का मतलब भी इंटू ही होता है। Plus two into two z into minus two x. Okay, तो ये सारे वैल्यूज हमने पुट कर दिए। अब इनको सॉल्व करेंगे। देखो माइनस है और यहाँ पर स्क्वायर है, तो माइनस का जब भी स्क्वायर करते हैं तो प्लस में आएगा, तो ये टू का square four, x square x square plus three square nine y square plus two square four z square. देखो यहाँ पर क्या है, प्लस है माइनस है प्लस है, तो प्लस इंटू माइनस माइनस और माइनस इंटू प्लस प्लस। तो जब भी आपको ऑड की संख्या में माइनस दिखे तो साइन माइनस आएगा, तो यहाँ पर माइनस साइन हो जाएगा, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा twelve, x into y x y. Okay, यहाँ पर देखो सारे साइन प्लस हैं तो साइन प्लस का आएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व वाई जेड। यहाँ पर एक साइन माइनस है तो माइनस आ जाएगा, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट जेड एक्स। ओके, तो यही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, तो solution by using identity five. Okay, तो आइडेंटिटी नंबर फाइव यूज करेंगे। अब यहाँ पे फार्मूला राइट कर लेंगे x के फॉर्म में, क्योंकि यहाँ पर एबीसी के फॉर्म में है, तो यहाँ पर हो जाएगा x plus y plus z whole square is equal to x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. Okay, तो ये हमारा आइडेंटिटी हो गया। अब ये यहाँ पे राइट कर लेंगे क्वेश्चन को, three a minus seven b minus c whole square. Value put करना शुरू करेंगे तो ये हो जाएगा three a whole square plus under bracket minus seven b whole square plus under bracket minus c whole square plus two into three a into minus seven b. Okay, minus की वैल्यू ब्रैकेट में रखेंगे, प्लस टू इंटू, यहाँ पर हो जाएगा minus seven b इंटू फिर यहाँ पर हो जाएगा सी, तो ये हो जाएगा minus c plus two into, अब देखो यहाँ पर रखेंगे क्या सी यानी कि जेड, तो ये हो जाएगा माइनस सी और इंटू ये हो जाएगा हमारे पास थ्री ए, कितना हो जाएगा थ्री ए। अब इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे और देखेंगे कि आंसर कितना आएगा। Three whole square nine, a whole square a square. देखो माइनस है ब्रैकेट में होल स्क्वायर है तो माइनस का होल स्क्वायर करोगे प्लस आएगा, तो plus seven whole square forty nine b square b square हो जाएगा और ये हो जाएगा सी होल स्क्वायर। देखो माइनस साइन है लेकिन जब स्क्वायर करोगे तो प्लस हो जाएगा, प्लस। देखो ये देखो प्लस इंटू प्लस प्लस और प्लस इंटू माइनस माइनस, तो यहाँ का साइन कितना आ जाएगा माइनस आ जाएगा। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा forty two, okay, A into B A B. और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, तो माइनस इंटू माइनस प्लस और प्लस इंटू प्लस प्लस ही आएगा, तो दो साइन आपको माइनस दिख रहा है तो प्लस हो जाएगा। टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन बी सी, ओके। देखो यहाँ पे प्लस साइन दिख रहा है, plus into minus minus, minus into plus minus, तो साइन माइनस हो जाएगा। टू थ्री जा six, C into A C A. अब चाहे देखो आप इसे सी ए लिखो या फिर आप ए सी लिख दो, गलत नहीं होगा क्योंकि हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं तो ए पहले आता है, तो यहाँ पर आप ए सी लिख दीजिए, ठीक है, ए सी, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया nine a square plus forty nine b square plus c square minus forty two a b plus fourteen b c minus six a c. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हम अपने क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करेंगे। Solution by using identity five. Identity को ए बी सी के फॉर्म में राइट करेंगे। A plus B plus C whole square is equal to A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. अब ये हमारा आइडेंटिटी होता है, यहाँ पे वैल्यूज को पुट करेंगे तो ये हो जाएगा minus two x plus five y minus three z whole square is equal to A यानी कि minus two x whole square plus B यानी कि five y whole square, C यानी कि minus three z whole square plus two into A minus two x into B five y plus two into five y into minus three z plus two into minus three z into minus two x. Okay, तो ये हो गया, हमने वैल्यूज को पुट कर लिया। अब इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे और सॉल्व करेंगे। देखो माइनस का स्क्वायर करोगे आप तो प्लस मिलेगा, two square four x whole square x square, ये हो जाएगा plus twenty five y square, minus का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, थ्री स्क्वायर नाइन और जेड स्क्वायर जेड स्क्वायर। अब देखो प्लस इंटू माइनस माइनस, तो यहाँ पे साइन आ जाएगा माइनस का, टू टू जा फोर, फोर फाइव जा twenty, x into y x y. यहाँ पर देखो प्लस प्लस माइनस, तो एक साइन माइनस है तो यहाँ पर भी माइनस आ जाएगा, क्योंकि जब भी साइन की, क्योंकि जब भी माइनस की संख्या ऑड होती है तो साइन माइनस आएगा। यहाँ पर देखो टू फाइव जा टेन, टेन थ्री जा thirty, y into z y z. यहाँ पर देखो plus into minus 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 into minus minus. यहाँ पर देखो माइनस की संख्या इवन है, एक और दो, दो बार आया है तो साइन प्लस हो जाएगा। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा twelve, z into x z x. अब देखो इसको आप जेड एक्स भी राइट कर सकते हो या फिर अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग एक्स को पहले राइट कर सकते हो, जेड को बाद में राइट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लिख दो एक्स जेड, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आंसर क्या आ गया हमारा, four x square plus twenty five y square plus nine z square minus twenty x y minus thirty y z plus twelve x y, ठीक है। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हम अपना लास्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। सॉल्यूशन बाय यूजिंग आइडेंटिटी फाइव। तो आइडेंटिटी फाइव ये कहता है x plus y plus z whole square is equal to x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z और plus two z x. Okay, तो यहाँ पर हम, अ, वैल्यू को रख देंगे one upon four a minus one upon two b plus one whole square is equal to, सबसे पहला है हमारे पास one upon four a whole square plus bracket में हो जाएगा minus one upon two b square plus one whole square. One अकेला है तो इसको ब्रैकेट में रखने की जरूरत नहीं है, plus two into one upon four a into minus one upon two b, okay, plus two into minus one upon two b into one plus two into one into one upon four a, okay. तो ये वैल्यूज हमने पुट कर दिया, अब इनको सॉल्व करेंगे। देखो one square one, four square sixteen, a square a square. अब देखो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, one square one, two square four, b square b square plus one square one आएगा। अब देखो यहाँ ध्यान से, ये टू से ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस एक दिख रहा है तो यहाँ पर साइन माइनस का आएगा, ये वन अपॉन फोर का वन अपॉन फोर ही बचेगा, a into b a b हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जब हम सॉल्व करेंगे तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एक ही साइन माइनस का है तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा। यहाँ पर देखो सभी वन हो गया, वन इंटू वन वन ही आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा बी, क्या आ जाएगा बी, ठीक है। यहाँ पर देखो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो बाकी सब ऊपर वन वन है और ए है, तो ये बचेगा सबसे पहले हमारे पास वन बाई टू और ए बच जाएगा, ठीक। अब इसको देखो, इसको थोड़ा और भी सॉल्व किया जा सकता है, वैसे तो आप यहीं पे आंसर छोड़ सकते हैं, आंसर यहीं पर आप छोड़ सकते हैं, पर इसको थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो देखो ए यहाँ आ जाएगा, यानी इसको ऐसे लिख सकते हैं ए स्क्वायर बाई सिक्सटीन। कैसे देखो one into a square a square आएगा, प्लस इसको हम लिख सकते हैं बी स्क्वायर बाई फोर, ये प्लस वन का प्लस वन ही रहेगा। ये देखो वन इंटू ए बी, तो ये हो जाएगा ए बी अपान फोर, ये माइनस बी का माइनस बी रहेगा और ये हो जाएगा ए बाई टू, कितना हो जाएगा ए बाई टू। तो ये फाइनली हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहें तो यहीं पर अपना आंसर छोड़ सकते हैं, ठीक है, गलत नहीं होगा, पर रीअरेंज कर देना थोड़ा अच्छा होता है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप चाहो तो इसको राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।